Hello friends, welcome back to our channel. तो आज मैं आपके साथ एक लाइनिंग वाले अम्ब्रेला प्लाजो की स्टिचिंग शेयर करूंगी। तो यहाँ पे मैंने लाइनिंग फैब्रिक लिया है सैंटून का और ये मैंने लिया है जॉर्जेट फैब्रिक। तो जॉर्जेट फैब्रिक लिया है वो मैंने साढ़े तीन मीटर लिया है और लाइनिंग फैब्रिक जो है वो मैंने लिया है दो मीटर के आसपास। तो सबसे पहले आपको जो है लाइनिंग फैब्रिक को फोर फोल्ड में करके इसे बिछाना है। आप इस तरीके से ये देखो, आप यहाँ पे जो है ना मैंने कपड़े को चार तह में फोल्ड कर लिया है और चार तह में फोल्ड करके आपको इसको अच्छे से इस तरह से इक्वली बराबर आप करके और इस तरीके से आप इसे चार फोल्ड करके बिछा लीजिए। तो आपको कभी भी प्लाजो कटिंग करनी होती है तो लाइनिंग फैब्रिक को ज़्यादा घेर नहीं बनाना चाहिए, आप नॉर्मल घेर में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो लेंथ ली, लेंथ थी जितनी, उसमें मैंने तीन चार इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है, वो मेरी स्टिचिंग में चला जाएगा। तो यहाँ पे मैं उसे कट नहीं कर रही हूँ, पूरी लेंथ ले रही हूँ। तो यहाँ पर आपको वेस्ट साइज़ लेनी है, मैं यहाँ पे प्लस साइज़ का बना रही हूँ इसलिए मैं पंद्रह इंच ले रही हूँ। यहाँ मैंने इस हिसाब से लिया है कि यहाँ फोर्टी इंच का जो है मेरा वो है कमर है और आसन भी मैं ज़्यादा ले रही हूँ, तो आसन मैंने यहाँ पे लिया है पंद्रह इंच, यानी आपको जो है ऊपर की चौड़ाई मैंने पंद्रह इंच ले ली, आसन भी मैंने पंद्रह इंच ले ली, चालीस बयालीस इंच हिप साइज़ का ये प्लाजो बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए आपने मैंने ना बयालीस इंच यानी आप फोर फोल्ड तक फोर पार्ट करके हिप साइज़ का और उसमें आप दो तीन इंच एक्स्ट्रा प्लस कर सकते हैं, क्योंकि प्लाजो जो होते हैं वो ओपन ओपन खुले खुले ही बनते हैं। उसके बाद आपको इस तरीके से कर्व वाली स्केल लेनी है और आपको मोहरी से मिला के इसे अटैच निशान लगा लेना है। तो मैंने यहाँ पे आसन का भी निशान लगा लिया, मोरी का भी निशान लगा लिया। मोरी आपको घेर कम नहीं करनी है, जितनी घेर है उतनी ही रखनी है और आपको ये कट कर देना है। एक्स्ट्रा वेस्टिंग मैंने यहाँ पे कट कर दे रही हूँ और ऊपर से जो मैंने आसन लिया था कमर साइज़ पे मैंने पंद्रह इंच लिया था, मैं आपको दोबारा बता देती हूँ, और आसन पे भी मैंने पंद्रह इंच लिया था। और ये जो प्लाजो बन रहा है ये फोर्टी टू हिप साइज़ पर बन रहा है। तो यहाँ पर जो है मैंने फोर्टी टू हिप साइज़ पे इसको आ, बनाया है। तो पंद्रह पंद्रह इंच मैंने आसन लिया है, पंद्रह इंच मैंने आ, कमर लिया है और हमारा लाइनिंग फैब्रिक कट हो गया है। अब मेन जॉर्जेट फैब्रिक को कट करते हैं। जॉर्जेट फैब्रिक को मैंने यहाँ पे दो फोल्ड करके बिछा लिया है। यहाँ पर जो मैंने लिया था साढ़े तीन मीटर के लगभग जॉर्जेट फैब्रिक लिया था, तो दो फोल्ड करके मैंने इसको बिछा लिया है। अब आपको इस तरीके से एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को इस तरीके से मिलाना है। आपको वहाँ जो आपका जो मेन कॉर्नर है वो मेन कॉर्नर है, वहाँ आप उसको यहाँ से हमें कमर की मेज़रमेंट लेनी होती है और ये जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है ये हमारा जोड़ लगाने के काम आएगा। तो यहाँ हम कमर की मेज़रमेंट लेंगे। तो कमर का मेज़रमेंट जो है मेरा पंद्रह इंच कमर मैंने अगर लाइनिंग में कट किया था तो यहाँ आपको एक कॉर्नर से पंद्रह इंच पे निशान लगाना है और फिर हमको दूसरे कॉर्नर से भी इस तरीके से पंद्रह इंच पंद्रह इंच करके आपको निशान लगा लेना है।
तो यहाँ पर मैंने पंद्रह इंच पर निशान लगा लिया है। अब आप इसे गोल शेप कर लीजिए। आप इसे चेक कर लीजिए, आपके कमर के अकॉर्डिंग आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर मेरा जो है कमर के अकॉर्डिंग चौदह इंच आ रहा है। जब हम इसको सिलेंगे तो ये स्ट्रेच हो जाता है। पूरे भी कटने के चलते ये स्ट्रेच होता है, इसलिए हमारा पंद्रह इंच हो जाएगा। उसके बाद जो हमको प्रॉपर लेंथ लेनी है वो हमको लेनी है थर्टी एट इंच। तो थर्टी एट इंच पर आपने जो है इस तरह से टिक कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है पूरे कॉर्नर से नापना है कितना है। कॉर्नर से मेज़रमेंट करने के बाद आपका जितना आएगा उसके हिसाब से आपको इस तरीके से गोलाई में ही निशान लगानी है। तो यहाँ पर मैं जो है निशान लगा रही हूँ, जितना आपको चाहिए इस तरीके से गोलाई में आप निशान लगा लीजिए। पूरा आपको अच्छे से चेक करके ये देखो आप, मैंने निशान लगा लिया। घुमाते हुए आपको ये निशान लगानी है। निशान लगाने के बाद आप इसे डार्क कर लीजिए, उसके बाद आपको इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने देखो इसको कट कर लिया। यहाँ से मैंने कमर कट कर दिया है और ये जो घेर साइड है ये भी मैं कट कर रही हूँ। अब हम नीचे के फ्लेयर को भी कट कर देंगे जो मैंने निशान लगाया हुआ है। तो लड़की ने एक इंच एक्स्ट्रा पर निशान लगा दिया था, इसलिए मैं इसको एक इंच कम करके कट कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे हमें स्टिचिंग के लिए कपड़ा नहीं चाहिए। तो मैं इसे एक इंच कम कर रही हूँ क्योंकि मुझे पीको करना है, वहाँ पे मुझे एक्स्ट्रा कपड़े की ज़रूरत नहीं है। तो जो मुझे प्रॉपर लेंथ है उतनी ही चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इसको भी कट कर लिया। उसके बाद यहाँ देखिए आप फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे ना जोड़ आएगा, क्योंकि जब भी आप अम्ब्रेला प्लाजो कटिंग करते हैं तो हमेशा एक पल्ला जो है आपका छोटा होता है। तो ये जो एक्स्ट्रा बचा हुआ कपड़ा है आपको इसको उसके ऊपर इस तरीके से बिछाना है और बिछा करके फिर आपको इस तरीके से इस पे देखो चारों ओर से आप इस तरीके से ध्यान से यहाँ पर जो आपको है थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऊपर चढ़ा के रखना है और उसके बाद आपको जो ये गोलाई दिख रही है इस पे आपको कट कर लेना है। आप चाहे तो निशान लगा सकते हैं, मैं इसको डायरेक्टली कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर ये जो है हमारा जोड़ तैयार हो जाता है कट करके। यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है जोड़ है, ये डबल कपड़ा था तो मैं इसको सेंटर से भी कट कर रही हूँ क्योंकि जो हमारा घेर है वो भी हमारा दो कट में है, तो हमको दो जोड़ चाहिए। तो यहाँ जो है दो जोड़ मैं कट करके तैयार कर रही हूँ। मैं आपको इसे खोल के दिखाती हूँ कि ये किस तरीके से आता है। यहाँ पे देखिए आप, ये जो है ये हमारा कट करके रेडी हो गया है। अब ये आपको इसको अच्छे से बराबर करना है। उसके बाद यहाँ पे हम आसन की कटिंग करेंगे। तो आसन कटिंग करने के लिए कमर से लेकर के मैं नीचे यहाँ पर पंद्रह इंच आसन कट कर रही हूँ। मैंने लाइनिंग में भी पंद्रह इंच ही आसन कट किया था, तो यहाँ से आपको पंद्रह इंच पर निशान लगाना है।
पंद्रह इंच पर निशान लगाने के बाद ये आपको यहाँ से इस तरीके से ढाई इंच की चौड़ाई ले रही हूँ और बिल्कुल कॉर्नर से आपको यहाँ पर इसे मिला देना है। तो यहाँ से कॉर्नर पे मिलाने के बाद आपको गोल शेप में इसको बना देना है। यहाँ से इस तरीके से आपको गोल कर देना है। तो ये हमारा जो है आसन बनके रेडी हो गया है। अब हमको इसे कट कर देना है। ये अम्ब्रेला प्लाजो का हमने आसन कट कर लिया है। क्योंकि ये प्लस साइज़ का है इसलिए हमने आसन ज़्यादा लिया हुआ है। अगर आप पतले हैं और अपने लिए बना रहे हैं तो आसन कम लीजिएगा। और हाँ, ये मेन चीज़ है कि अगर आप कभी भी अम्ब्रेला प्लाजो बनाते हैं तो ये जो आपकी कर्व स्केल होती है जिससे आप पैंट बनाते हैं, उससे आपको सेंटर से यहाँ से घेर को मिला करके एक कर्व बनाना होता है। ये कर्व बनाना इसलिए ज़रूरी होता है कि जब भी आप प्लाजो पहनते हैं तो आप कभी भी नोटिस करिएगा, अगर आप प्लाजो पहनते तो सेंटर से वो बीच से उठता है। तो अगर आपने इस तरीके से कर्व कटिंग कर दी तो वो आपके बीच से उठेगा नहीं, बीच में किसी तरह का झोल नहीं आएगा और प्लाजो बिल्कुल ही अच्छे लुक में बनेगा। तो इसलिए आपको इसकी कटिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है। तो यहाँ हमारा प्लाजो लगभग कट के रेडी हो गया है। तो अब यहाँ पर हम देखिए, यहाँ पे जो जोड़ वाला हिस्सा है, ये देखो आप, ये जो है हमारा इस तरीके से आ रहा है। यहाँ पर ये जो है ये कम है, यहाँ पे ये पूरा राउंड है और ये जो है कट वाला हिस्सा है। तो इस कट वाले हिस्से पे ही इस जोड़ को हमें लगा के स्टिच करना है। तो दो पल्ले हमारे हैं, तो यहाँ पे ये दोनों जोड़ को आपने लगा करके स्टिच कर देना है। स्टिच करने के बाद ही हम आगे की सिलाई स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो मेरा प्लाजो था, इस जो लाइनिंग मैंने कटिंग किया था, उस लाइनिंग में हमें सबसे पहले जो है आसन को कट करना है। तो यहाँ पर जो है, सॉरी, आसन को स्टिच करना है। तो आपको एक साइड का आसन स्टिच करना है, दूसरी साइड का नहीं करना है। तो आप इस तरीके से दोनों कपड़ों को बिछा करके एक साइड से आसन को स्टिच कर लीजिए। और सेम प्रोसेस आपको अम्ब्रेला प्लाजो में भी करनी है। तो यहाँ पर जो प्लाजो है इसको मैंने दोनों देखो जोड़ लगा दिया है। और इसमें भी आपको क्या काम करना है कि आपको जो है एक साइड का आसन जो है स्टिच करना है और दूसरी साइड का आसन स्टिच नहीं करना है। तो यहाँ एक साइड का आसन मैंने इसका भी स्टिच कर लिया और एक साइड का आसन यहाँ पर देखो ये लाइनिंग का आसन मैंने स्टिच कर लिया है। अब आपको इसे जो है इस तरीके से सीधा बिछा लेना है। यहाँ देखिए आप, एक तरफ का आसन स्टिच है और दूसरी तरफ का आसन स्टिच नहीं किया हमने। अब इसे आपको इस तरीके से सीधा बिछा लेना है। यहाँ देखिए ये जो है ये उल्टा साइड है, बट आपको पहले जो है सीधी साइड में इसको बिछाना है। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से बिछा लिया। उसके बाद जो हमने जॉर्जेट वाला था उसका भी हमने एक तरफ का आसन स्टिच कर लिया है और दूसरी साइड का आसन स्टिच नहीं किया है। तो जो स्टिच आसन है और इसका जो स्टिच आसन है इसको आपको इसके ऊपर इस तरीके से रखना है, सीधा ही रखना है आपको। और यहाँ से आपको सिलाई लगा देनी है, मतलब यहाँ पे आपको यहाँ से इधर सीधा सिलाई लगानी है, यहाँ से आपको उस आसन तक देखो यहाँ से आपको सीधा जोड़ करके अटैच करके सिलाई लगा देनी है यहाँ इधर और आसन के इस साइड भी आपको दोनों आसन सेंटर में ही रखना है। उसके बाद आपने जब ये सिलाई लगा दी तो यहाँ देखिए यहाँ पे मैंने दोनों को अटैच कर दिया है, लाइनिंग फैब्रिक को भी और जॉर्जेट फैब्रिक को भी। ये दोनों फैब्रिक हमने अटैच कर लिया है। अब हम इसमें एक पट्टी ऐड करेंगे जो हमारी इलास्टिक की पट्टी होगी। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने यहाँ पे चार इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और इसको जो है मैं इसको इसके ऊपर उल्टी साइड से आपको इसके ऊपर जोड़ना है। यहाँ जो हमारा ये आसन वाला हिस्सा है यहाँ से लेकर के उस आसन तक हमको ये सिलाई लगा करके जोड़ लेनी है। तो यहाँ आप इस तरीके से इसको इक्वली रख करके जोड़ लीजिए। ये लास्टिक के लिए अलग से पट्टी हम लगाते हैं क्योंकि उरेबी में हम फोल्ड नहीं कर सकते। तो यहाँ देखिए यहाँ पर मैंने स्टिच कर लिया है इसको। स्टिच करने के बाद आपको क्या काम करना है कि इसको सीधा करना है। ये पूरा कपड़ा हमने स्टिच कर लिया, इसको इस तरीके से सीधा करना है और सीधी साइड से आपने इस लाइनिंग को इसके ऊपर इस तरीके से स्टिच करना है फोल्ड करके। बढ़ाव पट्टी में आपको ये स्टिच करना है ताकि आप इसके अंदर लास्टिक ऐड कर सकें। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने लास्टिक भी ऐड कर दिया। देखिए यहाँ पे जो मैंने बनाया था उसके अंदर मैंने लास्टिक भी ऐड कर दिया है और लास्टिक के ऊपर सिलाई भी लगा दी हूँ। तो ये देखिए ये मेरा लगभग तैयार हो गया है। अब आपको क्या काम करना है कि ये जो आसन वाला हिस्सा है हमारा, ये वाला आसन और ये जो दूसरे साइड का आसन था, अब आपको ये चारों पल्लों को एक साथ पकड़ करके सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर आप ये चारों पल्लों को एक साथ पकड़ के और इस तरीके से सिलाई लगा दीजिए। तो फिर आपका ये जो है आसन वाला हिस्सा कंप्लीट हो जाएगा। देखिए दोनों मैंने आसन अटैच कर दिया है। अब आपको इसका घेर स्टिच करना है। यहाँ पे मैंने आसन अटैच कर दिया। घेर कभी भी आपको स्टिच करना होता है तो ये देखिए ये जो जॉर्जेट वाला फैब्रिक है आपको पहले केवल इसको, यानी जो आपका मियानी का हिस्सा है, मियानी से आपको सिलाई लगानी है। तो आपको दोनों साइड जो है ना जॉर्जेट के सिलाई लगा देनी है इस तरीके से। यहाँ से ऐसे आपको पहले जॉर्जेट सिलाई लगानी है, लाइनिंग का फैब्रिक उसमें नहीं पकड़ना है। जॉर्जेट की सिलाई लगने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे जो लाइनिंग फैब्रिक है अब आपको मेन सिलाई लगानी है तो आपको क्या काम करना है, चारों मियानी के हिस्सों को पकड़ करके आपको पहले स्टिचिंग लगा देनी है ताकि वो इधर उधर भगेगा नहीं। उसके बाद आपको जॉर्जेट फैब्रिक को अंदर की तरफ इन करना है, उसे आपको बिल्कुल सिलाई में नहीं पकड़ना है। और आपको ये जो लाइनिंग फैब्रिक है केवल इस लाइनिंग फैब्रिक पे आपको अब सिलाई लगानी है। तो अब आपको दोनों साइड की लाइनिंग फैब्रिक को इस तरीके से रख के सिलाई लगा लेनी है। और फिर जो नीचे का हिस्सा है आपका, यहाँ देखिए, यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ, जॉर्जेट फैब्रिक को आपको अंदर कर देना है। ये इस तरीके से आप अंदर करके और फिर केवल लाइनिंग फैब्रिक को आपको पकड़ के अब आपको यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगने के बाद आप लाइनिंग फैब्रिक का जो नीचे का हिस्सा है उससे आप फोल्ड करके भी सिलाई लगा दीजिएगा। उसके बाद आप ये देखिए मैंने यहाँ पे तैयार कर दिया है और मैंने उसको सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद यहाँ लुक कुछ इस तरह की आती है। ये हमारा आसन वाला हिस्सा हो गया। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ही हमारा तैयार हुआ है। और ये हमारा फ्लेयर वाला हिस्सा हो गया और ये हमारी लेंथ हो गई। और ये जो हमारे नीचे का हिस्सा है इसको हम पीको करेंगे और अंदर ये प्लाजो वाला हिस्सा है, ये देखिए घेर मैंने कम रखा है। फ्रेंड्स ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप घेर कम रखें नीचे का, आप नीचे का भी इसी अम्ब्रेला शेप में कटिंग करके उसका भी लाइनिंग लगा सकते हैं, उससे प्लाजो और भी ज़्यादा हैवी हो जाता है। मैं यहाँ पे स्ट्रेट इसलिए बनाई हूँ क्योंकि अंदर लाइनिंग ज़्यादा घेर में नहीं चाहिए थी कस्टमर को, इसलिए मैंने इस तरीके से बनाया है। तो यहाँ अब मैं इसको पीको करके आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने इस प्लाजो को पीको भी कर दिया है। पीको करने के बाद ये कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल फ्लफी सा। फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।